Hello guys, welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी AC cover banana, जो बहुत ही आसान स्टेप से मैं आपको बताने जा रही हूँ। ये बिना इलास्टिक के होगा। तो चलिए सबसे पहले हम इसकी लंबाई और चौड़ाई को मेज़र कर लेते हैं। आप अपनी एसी के हिसाब से जितना भी लंबाई चौड़ाई हो आप उस हिसाब से अपना पूरा पूरा मेज़रमेंट ले लीजिए। तो यहाँ पे देखिए मेरी एसी का मेज़रमेंट कुछ इस प्रकार से है। तो इस तरह से आप अपने एसी का मेज़रमेंट ले लीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है, जो कपड़ा कट करना है वो लंबाई और चौड़ाई में हर जगह से आपको एक एक इंच प्लस करके लेना है। मान लीजिए कि जो 40 इंच हमारी ये चौड़ाई है तो आपको 41 इंच लेना है, और अगर ये 8 इंच इसकी विड्थ है तो आपको लेना है 9 इंच, अगर ये 11.5 इंच है तो आपको लेना है 12.5 इंच। इस तरह से आपको सारे मेज़रमेंट कुछ बढ़ा के लेना है। तो आपको कपड़े पे किस तरह से कटिंग करनी है, आपको 5 पार्ट कट करने हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे सामने वाले पार्ट की कटिंग करेंगे। देखिए आपको जो ये पॉइंट दिख रहा है, कर्सर दिख रहा है आपको, इसकी कटिंग करनी है इस पार्ट के सामने वाले पार्ट की। तो इसकी आपको चौड़ाई रखनी है 41 इंच और इसकी लंबाई रखनी है आपको 12.5 इंच। अब आपको दो पार्ट कट करने हैं, 41 जिसकी चौड़ाई रखेंगे आप और 9 इंच उसकी लंबाई रखेंगे। ये पार्ट हमारे ऊपर और नीचे के लिए होंगे। अब आपको दो पार्ट अगल बगल के लिए कट करने हैं, जिसकी आपको चौड़ाई रखनी है 9 इंच और उसकी लंबाई रखनी है 12.5 इंच। तो इस तरह आपके पांचों पार्ट इस तरह से कट हो जाएंगे। तो अब यहाँ पर देखिए मैंने कपड़े पे सारे पार्ट कट करके रख लिए हैं। यहाँ पे पांचों पार्ट इसी मेजरमेंट के हिसाब से मैंने कट करके रखे हैं। तो इसी तरह आपको जो भी फैब्रिक लेना है आपको कट करके रख लेना है। आप यहाँ पे मैंने यहाँ पे मेरा ये कपड़ा कम पड़ रहा था तो इसीलिए मैंने जो ऊपर वाला पार्ट है हमारा उसको मैंने अलग कलर का ले लिया है, क्योंकि वो दिखेगा भी नहीं तो आपको कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी अलग कपड़ा लेने में। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपको ऐसे ही वीडियो कंटिन्यू मिलते रहेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे पांचों पार्ट्स को कट करके रखा है। यहाँ पे देखिए आपको थोड़ा सा ही ओवल शेप दिख रहा होगा, तो मैंने यहाँ पे साइड से मेरा एसी का जो शेप है वो थोड़ा सा गोलाई पे है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे हल्की सी गोलाई देते हुए इसे कट कर रखा है। अगर आप इस तरह नहीं कट करना चाहते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। आप सीधे जैसे मतलब चाकोर शेप में पूरे पार्ट को कट कर सकते हैं। आपको इन सारे पार्ट्स को ज्वाइन करना है तो सबसे पहले आपको बीच में सामने वाला पार्ट रखना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने सामने वाला पार्ट रख दिया है। अब एक पार्ट हमारा ऊपर इस तरह से ज्वाइन होगा, एक पार्ट हमारा नीचे ज्वाइन होगा। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आपको यहाँ पे पूरे पे स्टिच लगा लेनी है। इस साइड एक बस पहले हम सामने वाले पार्ट में ऊपर नीचे के पार्ट को जोड़ेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम ऊपर के पार्ट को जोड़ेंगे, उसके बाद हम यहाँ पे नीचे के पार्ट को जोड़ेंगे, उसके बाद हम यहाँ पे आमने सामने के पार्ट को जोड़ेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे दोनों पार्ट्स को जोड़ लेते हैं। चलिए मैं आपको जोड़ के दिखाती हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने सारे पार्ट्स को स्टिच कर लिया है। पहले मैंने ऊपर के पार्ट को जोड़ा, फिर मैंने नीचे के पार्ट को जोड़ा है। देखिए इस तरह से पहले यहाँ पे मैंने चारों तरफ यहाँ पे सारे पार्ट्स को जोड़ लिया है। तो अब यहाँ पे देखिए आमने सामने वाले पार्ट को हमने फ्रंट वाले पार्ट में रखा के जोड़ा है। देखिए बीच वाले पार्ट में हमने इस तरह से रख के जोड़ा है। अब आपको क्या करना है, देखिए एक कॉर्नर आपको पकड़ना है और दूसरे कॉर्नर के ऊपर आपको इस तरह से रखना है। देखिए आप ध्यान से देखिएगा, इस तरह से आपको एक दूसरे के एक कॉर्नर को उठा के दूसरे कॉर्नर के ऊपर रख देना है और आपको सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखिए यहाँ पे आपको इस तरह से सिलाई लगानी है। इसी तरह आपको दूसरे साइड का पार्ट लेना है। तो ये देखिए अब यहाँ पे हमने दो कॉर्नर लिए। अब एक कॉर्नर के ऊपर आपको दूसरे कॉर्नर को रखते हुए आपको सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पे ध्यान से आप देखिएगा। अब यहाँ पर देखिए तीसरा वाला कॉर्नर भी हम इसी तरह ज्वाइन कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए एक कॉर्नर के ऊपर आपको दूसरे कॉर्नर को रखते हुए इस तरह से ज्वाइन करना है। ये देखिए ऐसे आपको उठाना है, बस इसके ऊपर ऐसे सेट कर देना है और आपको यहाँ पे सिलाई लगा देनी है। तो इस तरह से आपको चारों पार्ट को ज्वाइन करते हुए आपको सिलाई लगा लेनी है। चलिए मैं आपको यहाँ पे सिलाई लगा के दिखाती हूँ। देखिए यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे पूरे पे सिलाई लगा ली है। चारों कॉर्नर को मैंने यहाँ पे ज्वाइन कर लिया है। देखिए इस तरह से चारों कॉर्नर हमारे ज्वाइन हो चुके हैं। ये देखिए आप सही से देख लीजिए, मैं आपको ये रॉन्ग साइड से दिखा रही हूँ। अब देखिए आपको क्या करना है, इस तरह आपको इस तरह करते हुए आपको पूरे पे आपको डबल फोल्ड करके यहाँ पे इसके ऊपर स्टिच लगा देनी है। तो इस तरह से आपको कपड़े को डबल फोल्ड करना है इसके साइड्स को और आपको स्टिच लगाकर इसे कंप्लीट कर लेना है। तो पहले आप इसे अपने एसी पे डाल के देख लीजिए, अगर आपका ये फिट बैठ रहा है तो आप इसके ऊपर स्टिच लगा दीजिए। अगर आपको कहीं से कम ज़्यादा लग रहा है तो आप यहाँ पे इसको फिर से दबा भी सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स मैंने स्टिच लगाकर इसको यहाँ पे देख लिया है। तो यहाँ पर देखिए मेरा AC cover बिल्कुल कंप्लीट होकर बन गया है और ये कहीं से भी लूज़ नहीं है। तो देखिए अगर आप सही से मेज़रमेंट लेंगे तो आपका डेफिनेटली आपका ये जो AC cover है बहुत ही परफेक्टली बन जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना।